Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आप सब लोग कैसे हैं? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बताऊंगी कि D Tan घर पे कैसे करते हैं और उसको करने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो ये मैंने जो D Tan है ये मैंने यहाँ के लोकल मार्केट से परचेज़ किया है। ये इसका बिग जार है। इस ये ट्यूब पैकेजिंग में भी आती है, छोटे पैकेजिंग में भी आती है। तो हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर फेस वॉश किया है। मैंने यहाँ पर टी ट्री का फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी फेस वॉश यूज़ कर सकते हो। उसको मैंने अच्छे से हाथों में थोड़ा बहुत पानी लेके अच्छे से फेस पे रब किया है। आपको दो मिनट तक इसको मसाज करते हुए उसके बाद आपको क्लीन करना है, जिससे क्या आपके फेस पे अगर थोड़े बहुत डस्ट आते हैं, डस्ट वगैरह आता भी है तो वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपकी स्किन ज़्यादा ड्राई है तो आप क्लींजिंग मिल्क यूज़ करो, और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप tea tree face wash use करो या फिर कोई भी फेस वॉश। Then उसके बाद मैंने अच्छे से क्लीन करके इसको ड्राई टिश्यू की हेल्प से अच्छे से मैंने वाइप आउट कर दिया है। Then मैं अब लगाऊंगी D Tan. D Tan का ये पैकेजिंग मैंने ये निकाला है। मैंने इसको ऑलरेडी पहले ही मैंने बाउल पे निकाल लिया था। फिर इसको मैंने अच्छे से ब्रश की हेल्प से लगाएंगे। आप चाहो तो फिंगर के हेल्प से भी लगा सकते हो, बट अगर आप ब्रश की हेल्प से लगाते हो तो ये इवनली लगता है एंड बहुत ही स्मूथनिंग टेक्सचर है। तो then अगर आप D Tan क्या होता है, आप फेस पे भी लगा सकते हैं एंड अदर बॉडी पार्ट्स में भी लगा सकते हो। तो ऐसा कोई नहीं है कि आप बॉडी में नहीं लगा सकते हो। एंड इसको रखने की जो टाइमिंग है वो 10 से 15 मिनट है। मुझे काफ़ी लोगों ने बोला था कि मैं 45 मिनट या 30 मिनट रख सकते हो क्या, तो जी नहीं, आप अगर D Tan फेस पे कर रहे हो तो प्लीज़ आप उसको ओनली 10 से 15 मिनट ही रखो, because आपके फेस में जो पीएच बैलेंस है वो अदरवाइज़ उसको शो शो कर लेता है और आपकी स्किन बहुत ही ड्राई हो जाएगी। तो इस वजह से आप ध्यान रखो कि फेस पे आप 10 से 15 मिनट रखें एंड बॉडी पे आप 30 मिनट्स तक रख सकते हो। D Tan को मेल एंड फीमेल दोनों यूज़ कर सकते हैं एंड इसको 13 प्लस के बाद कोई भी यूज़ कर सकता है। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से ब्रश के हेल्प से लगा दिया है। उसके बाद मैं इसको सूखने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ूंगी। Then ये कम्प्लीटली नहीं सूखता है। 10 मिनट के बाद जो हल्का सा क्रीमी क्रीमी रहता है, बट आपको पानी के हेल्प से अच्छे से मसाज करते हुए इसको रिमूव करना है। आपको डायरेक्ट वॉश नहीं करना है, because क्या होता है कि टाइट जब सूख जाता है ना तब डायरेक्ट निकालोगे ना तो रिंकल आने का चांसेस होता है। बट मैं इसमें क्या करती हूँ, थोड़ा बहुत स्क्रब ले लेती हूँ, जिससे मैं उसको मसाज करते हुए निकालती हूँ तो मेरे दो फायदे हो जाते हैं। एक तो D Tan भी हो जाता है एंड स्क्रब भी हो जाता है, तो मेरा डबल फ़ायदा हो जाता है। एंड हाँ, D Tan उन लोगों के लिए सबसे बेस्ट है जिनको Bleach करना नहीं पसंद है, because Bleach में क्या होता है आपके facial हेयर गोल्डन हो जाता है एंड काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आता है। बट इस D Tan से आपके facial हेयर गोल्डन नहीं होंगे, ओनली फॉर आपका 1 से टू शेड आपका स्किन टोन लाइट होता है, मतलब आपका जो Tanning होती है वो रिमूव हो जाएगी, मतलब कुछ हद तक कम हो जाता है, तो आपका facial ऑलरेडी ग्लो दिखता है। तो अगर आपको डबल रिजल्ट चाहिए, दो गुना रिजल्ट चाहिए, तो आप ये स्क्रब करो या फिर facial करो। तो फाइनली आप देख सकते हो कि मैंने उसके बाद अच्छे से इसको वाइप आउट कर लिया है एंड ड्राई एक नैपकिन लिया है, उसके हेल्प से मैंने इसको वाइप कर रही हूँ। आप रिजल्ट आप मेरे सामने देख सकते हो कि मेरा फेस कितना ग्लोइंग कर रहा है। एंड जी हाँ, मैंने इस पर कोई भी आ, कोई भी एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लगाया है, ना कोई फ़िल्टर लगाया है। देन इसको मैंने उसके बाद जेल लिया है और जेल से मसाज किया है। मैंने यहाँ पे फ्रूट जेल लिया है, चाहे तो आप एलोवेरा जेल या कोई भी अदर जेल ले सकते हो। और एक बात, अगर आपको हमेशा D Tan करते हुए ध्यान रखना है कि D Tan हमेशा शाम के टाइम करें, जिससे क्या होता है आपको, आप धूप में नहीं जाओगे तो आपका फेस ग्लोइंग करेगा एंड रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और हाँ, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना। एंड नए हो तो please do subscribe. Thank you, bye bye.